पंजाब का सियासी ड्रामा खत्म नहीं हो रहा है, एक के बाद एक नए किरदार और नया विवाद शुरू हो रहा है। आप देखिए, एक बार फिर पंजाब की सियासत सुर्खियों में है क्योंकि नवजोत सिंह सिद्धू ने इस्तीफा दे दिया है अध्यक्ष पद से। तो आज हम आपको बताएंगे कि आखिर क्या वजह है कि नवजोत सिंह सिद्धू बात-बात पर नाराज हो जाते हैं, आखिर क्या विवादें हैं जो नवजोत सिंह सिद्धू से जुड़ा हुआ है और आखिर उनके इस्तीफे के पीछे की वजह क्या मानी जा रही है। तो इस पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि आज दोपहर के बाद हड़कंप मचा जब अचानक ये खबर आई कि नवजोत सिंह सिद्धू, जो कि पंजाब Congress के अध्यक्ष हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। सीधे Sonia Gandhi को चिट्ठी लिखी और चिट्ठी लिख के कहा कि वो अब, अब उन्हें मंजूर नहीं है, जो कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ रहे हैं उसको लेकर वो तैयार नहीं है, पंजाब के भविष्य को लेकर वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, Congress के लिए काम करते रहेंगे। और इसके बाद ही हंगामा हुआ। हालांकि Congress में जश्न का माहौल था क्योंकि Congress में दो लोग ज्वाइन करने वाले थे, कन्हैया ज्वाइन करने वाले थे, आ, तो इस लेकिन सबसे बड़ी बात कि अचानक इस खबर आने के बाद हड़कंप मचा। लेकिन आपको मैं बताऊं कि ये पूरा मामला क्या है, क्यों आखिर नाराज़गी है सिद्धू को कि उनको ये पद छोड़ना पड़ा, क्योंकि कहा जाता है कि जो नए मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर को हटाने में एक बहुत बड़ी भूमिका सिद्धू की थी। सिद्धू के कहने पर और सिद्धू ने जिस तरह से लामबंदी की थी उसके बाद उनको बाहर का रास्ता दिखाया गया, कैप्टन को बाहर किया गया और उनकी जगह पर चन्नी, चरणजीत सिंह चन्नी को मुख्यमंत्री बनाया गया। कहा यह भी जाता है कि चरणजीत सिंह चन्नी जो मुख्यमंत्री बने उसमें जो नाम उनका प्रपोज किया गया था वो सिद्धू की तरफ से किया गया था। लेकिन पिछले बहुत ही कम समय में जो कहा जा रहा था कि जो एक सुपर सीएम की तरह भूमिका थी, जो कहा जा रहा था कि सिद्धू सुपर सीएम की तरह नजर आएंगे, वो हर चीज़ कमांड कंट्रोल करेंगे, लेकिन चन्नी जिन्हें कहा जाता था कि बहुत ही सॉफ्ट हैं, बहुत ही सिंपल आदमी हैं, उन्होंने अपनी ताकत दिखाई और सुपर सीएम मानने से इनकार किया। कहा यह भी जाता है कि सिद्धू चाहते थे कि जो डीजीपी से लेकर जो पुलिस अधिकारियों से लेकर जो आईएएस अधिकारियों की जो तबादले हैं उनके अनुसार किया जाए, मंत्रिमंडल में जो विभागों का बंटवारा हो वो उनके अनुसार हो, जिनको चरणजीत सिंह चन्नी ने नहीं माना और इसके बाद नाराज़गी हुई। लेकिन असली वजह यह भी कहा जाता है कि नाराज़गी के पीछे एक वजह यह है कि कहीं ना कहीं उनका जो मुख्यमंत्री बनने का जो सपना था वो चूर चूर होता गया, क्योंकि उनको लग रहा था कि जो भले ही वहाँ के जो प्रभारी उन्हें रावत, हरीश रावत ने कह दिया था कि जो विधानसभा चुनाव है वो हम सिद्धू के नेतृत्व में लड़ेंगे, लेकिन माहौल ऐसा बन गया है कि उनको ये लगने लगा था कि कहीं ना कहीं Congress की तरफ से धोखा हुआ। Congress के सामने उन्होंने यही कोशिश की थी कि मुख्यमंत्री उनको बनाया जाए, लेकिन चरणजीत सिंह चन्नी के बनने के बाद उनको अपनी भविष्य की संभावनाएं भी कम होती नजर आए और ये भी एक वजह है कि वो नाराज़ हो गए। लेकिन नाराज़गी कोई पहली बार नहीं है। सिद्धू के साथ सबसे बड़ी समस्या क्या है कि सिद्धू बहुत जल्दी नाराज़ होते हैं। जब बीजेपी में थे तब वो बात बात पर नाराज़ होते थे। पंजाब में उनकी लड़ाई शुरू से अकाली दल को लेकर थी। मजीठिया जो कि हरसिमरत की के भाई हैं, उनको लेकर उनका विवाद सबने देखा। वहाँ का जो लोकल जो बीजेपी था, पंजाब बीजेपी, वो उनके कामकाज से खुश नहीं था, क्योंकि स्टारडम इनमें थी, एक क्रिकेटर थे, चांद थी, अपनी अपनी शोहरत थी और उसके तले जो पंजाब बीजेपी के नेताओं को कभी भी उन्होंने तवज्जो नहीं दिया, वहाँ पर भी उन्होंने मनमानी की। कभी जो कहा जाता है कि संगठन की बात नहीं मानी। सबसे बड़ी बात कि आपको याद होगा कि जब 2014 में अरुण जेटली के अमृतसर से चुनाव लड़ने की बात आई तो वो नाराज़ हो गए, क्योंकि वो चाह रहे थे खुद चुनाव लड़ने, लेकिन यहाँ तक कि उन्होंने इस पूरे अमृतसर चुनाव में प्रचार तक नहीं किया 2014 के लोकसभा चुनाव में, और नतीजा ये हुआ कि अरुण जेटली जैसे कद्दावर नेता को अमृतसर के चुनाव हारना पड़ा। जबकि अगर अगर आपको याद हो तो जब एक एक बुजुर्ग के साथ मारपीट में जिनकी मौत हो गई थी, इस उस पूरे मामले में अरुण जेटली ने हमेशा मदद की। जो कानूनी लड़ाई सिद्धू ने लड़ी उसमें बहुत बड़ी भूमिका अरुण जेटली की थी, जो उन्हें जेल की जो सज़ा हुई थी उससे बचाने में जो अगर अगर किसी की भूमिका थी तो वो सिर्फ और सिर्फ अरुण जेटली की थी। लेकिन इसके बावजूद वो नाराज़ हो गए। बीजेपी ने उनकी नाराज़गी दूर करने के लिए उन्हें राज्यसभा भेज दिया, लेकिन राज्यसभा में भी वो नाराज़ हो गए। वो वो क्योंकि उनको उन्होंने तब तक ये पार्टी से चाह रहे थे कि बीजेपी उन्हें अध्यक्ष बना दे, स्टेट बीजेपी का प्रेसिडेंट बनाए, अकाली दल से रिश्ता तोड़ दे, लेकिन बीजेपी ने ये बात नहीं मानी तो राज्यसभा से उन्होंने इस्तीफा दे दिया और कुछ दिन बाद वो Congress में शामिल हो गए। Congress में शामिल होने के तुरंत बाद कुछ दिन तो काम किया, लेकिन धीरे धीरे उनकी महत्वाकांक्षा जो है वो जागने लगी। उनके बारे में ये ज़रूर कहा जाता था, चाहे अरुण जेटली हो या जो बाद के जो बीजेपी के नेता उनके साथ जुड़े थे, वो कहते थे कि सिद्धू जो है बहुत ही महत्वाकांक्षी हैं, उनकी महत्वाकांक्षा बहुत ज़्यादा है, पेशेंस नहीं उनके पास नहीं है। वो वो बहुत दिन इंतज़ार नहीं करते हैं कि कोई अगर उन्हें कोई आश्वासन दे दे कि आपको कुछ दिन के बाद आपके साथ ये कुछ फैसले करने हैं और ये जो आपको कहा जा रहा है, ये जो प्रॉमिस किया जा रहा है वो कुछ समय के बाद मिलेगा, लेकिन वो इंतज़ार नहीं करते हैं। जब यहाँ पर आए तो आते ही शुरू हुआ विवाद कैप्टन के साथ और उसकी शुरुआत हुई 2019। पहले तो जब उनके साथ मंत्री थे तब तब भी विवाद चल रहा था क्योंकि उनको मंत्री पद से हटाया। उस दौरान वो आपको याद होगा जब वो लाफ्टर चैलेंज में मंत्री रहते हुए लाफ्टर चैलेंज में जा रहे थे तो कैप्टन ने मना किया कि इस तरह से नहीं होना चाहिए। इसके बावजूद कुछ दिन तक रहे, लेकिन बाद में उन्होंने भले ही छोड़ दिया हो, लेकिन कैप्टन और सिद्धू के बीच मनमुटाव जारी हो गया था। बाद में मंत्रिमंडल विस्तार में उनको उनसे, उनसे कुछ मंत्रालय छीन लिया कैप्टन ने, तो उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। 2019 में वो सिद्धू चाहते थे कि उनकी पत्नी को पंजाब में विधान लोकसभा का चुनाव लड़ाया जाए Congress की सीट से, लेकिन उनका टिकट नहीं कट गया, उनको टिकट नहीं दिया गया। सीधे सीधे आरोप ये लगाया सिद्धू ने कि कैप्टन के कहने पर Congress ने सिद्धू की पत्नी को टिकट नहीं दिया लोकसभा। नाराज़गी थी और ये नाराज़गी धीरे धीरे बढ़ने लगी। सबने उनको देखा कि बाजवा से किस तरह से गले लगाया और उस दौरान जब वो पाकिस्तान गए, बाजवा से गले लगे, तो उस दौरान कैप्टन ने खुलकर कहा था कि गलत हुआ है, इस तरह से चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो कैप्टन और उनके बीच विवाद चल रहा था। हालांकि कैप्टन को हटाने में वो सफल रहे।
अपने अनुसार चन्नी को मुख्यमंत्री बनाया भी, लेकिन कहा जाता है ना कि महत्वाकांक्षी बहुत ज़्यादा है सिद्धू और पेशेंस नाम की चीज़ नहीं है। और वही बात यहाँ हुई, जैसे उनको लगने लगा कि अब शायद उनकी पॉलिटिकल बातें जो वो चाहते थे कि एक सुपर सीएम की, वो नहीं हो रही है और भविष्य में मुख्यमंत्री बनने की संभावनाएं खत्म हो रही है, तो एक बार फिर नाराज़ हो गए और इस बार नाराज़गी ऐसी कि इस्तीफा दे दिया। तो सिद्धू और विवाद और उनकी नाराज़गी लगातार चली आई है। शुरू से सिद्धू क्रिकेट में थे तभी विवादित रहे थे, कई बार उनके उनके साथ विवाद जुड़ा रहा। तो एक बार फिर आप देखिए उनकी नाराज़गी जो है वो खुलकर सामने आई, इस्तीफा दे दिया है। हालांकि उन्होंने कहा है कि जब वो प्रेस में आएंगे, मीडिया से अब आएंगे तो खुलकर बात करेंगे, लेकिन ये पूरी कहानी है सिद्धू की कि कैसे सिद्धू ने जो विवाद था पंजाब में, पहले बीजेपी में विवाद था, उसके बाद आपस में उनका मनमुटाव रहा जिसके कारण उनको बीजेपी छोड़ना पड़ा। अब वो Congress में आए, Congress में शुरू से ही विवाद में घिरे रहे और मन मुताबिक करने की कोशिश की, और जब मन की नहीं हुई या मन की मुराद पूरी होती नहीं दिख रही तो एक बार फिर Congress में भी इस्तीफा दे दिया। तो जी हाँ, ये थी पूरी सिद्धू के इस्तीफे के पीछे की कहानी। आप इसी तरह से जुड़े रहिए और लगातार आपको हम खबरों के पीछे ही खबर दिखाएंगे, लेकिन आपको बस जुड़े रहना है Times now Navbharat के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। नमस्कार।